मेरे खांक साइट सब्मान ले रहे हैं सब्सक्राइजी से वाइरल भी हो रहा है पहले आप खुद ही सुनिये श्वयत अतिवारी ने आखिर ऐसा क्या कहा था क्लड़का प्राफिटर बिन जाए तो आप उसको भी ऐसी देख रहे हो ना वो थोड़ी ना लड़की है इसको भी तो आसी हम देख रहे है यह है जो किव्डार निभार है खार अच़िए स्टेरोटबस कि अगर बात करे ये खुद इतने ताइं से सिर्टाइ सबी है बगवान का रुथ तो कितनी बार अपना चोचा है बगवान से सीधा ब्राफित हो बतलब चंक देख मेरी ब्रा का साइज भगवान ले रही है और फिर क्या था श्वेता की इस बात के बाद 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 शुरू हो गया वीजो के बाद बाद कुछ लोगों का कहना है कि इस तरहे का बयान देका श्वेता ने उनकी भावनाव को ठेस पहुचाई है बोपाल में दिये विवारित बयान की बाद शुरू अतिवारी के मुश्च के लिए पढ़ सकती हैं क्योंकि मत्यपदेश के ग्रहमंत्री नरोतर मिर्श्रा ने कहा है कि शुरू अतिवारी का बयान बहुत आपत्ती जनक है बोपाल पुलिस कमिशनर से कहा गया है कि मामली की जाच कर 24 घंटे में रिपोर्ट दें उन्होंने सक्त तेवर दिखाती हुए कहा कि इसे परताष्ट नहीं किया जाएगा मैंने वो सुना है देखा भी है और मैं इस बयान की निन्दा करता हूँ मैंने पुलिश कमिशनर भोपाल को निर्देशित किया है कि 24 घंटे में इसके तथ्यों की और पूरी विशे की संदर्व की जाच करके मुझे रिपोर्ट दें जिस वेब सीरीज के अनाउंसमेंट के लिए श्वेटा दिवारी यहां आई थी उसकी शूटिंग भी बोपाल में होने वाली है तो क्या आप इस बावाल की वज़े से शूटिंग पर कोई फर्क पड़ेगा ये तो वक्त ही बताएगा बिग बॉस के विनर रह चकी श्वेटा दिवारी टीवी की जानी मानी अभी नेतरी है उन्होंने कई टीवी सीरिल्स में काम किया है वैसे ये पहली बार नहीं है जब श्वेटा दिवारी किसी विवाद में फसी है इससे पहले वो अपनी पुसनल लाइफ को लेकर विवादों का सामना कर चुकी है श्वेटा के पहले पती राजा चौधरी ने काफी बवाल किया था जिसके बाद वो विवादों में रही थी इसके बाद उनकी दूसरे पते अविनफ कोली के साद भी उनका जगड़ा काफी सारविजनिक रहा था आयनस रिपोर्ट